नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। मोबाइल फोन पर किसी से बातचीत के दौरान दूसरे पक्ष की मर्जी के बगैर फोन रिकॉर्डिंग करना भारी भी पड़ सकता है। अगर दूसरे पक्ष ने इसके खिलाफ शिकायत कर दी तो सजा भी हो सकती है। ऐसा करना निजता के अधिकार का उल्लंघन और IT Act की धारा 72 के तहत अपराध है। अब निचली अदालतों में भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य को स्वीकार नहीं कर सकती जो दूसरे पक्ष की मर्जी के बगैर हासिल किए गए हों। फोन टैपिंग के चर्चित केस नीरा राडिया पर दिए गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद Chhattisgarh High Court ने पति पत्नी विवाद के बीच मोबाइल रिकॉर्डिंग के मामले पर फैसला दिया है। बता दें, High Court ने यह साफ कर दिया है कि मामला चाहे निजी संबंधों का ही क्यों ना हो, अदालतें ऐसा साक्ष्य स्वीकार नहीं कर सकती हैं। High Court ने महत्वपूर्ण फैसले में कहा है कि बिना मंजूरी मोबाइल फोन पर बातचीत की रिकॉर्डिंग करना संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत निजता के अधिकार का उल्लंघन है। High Court ने फैमिली कोर्ट के उस फैमिली को रद्द कर दिया जिसमें साक्ष्य के रूप में अमुक रिकॉर्डिंग का उपयोग करने के लिए दी गई थी। वहीं High Court ने आशंका जाहिर करते हुए कहा कि ऐसा लगता है कि याचिकाकर्ता पत्नी की बातचीत को उनकी जानकारी के बगैर पति ने चुपचाप टैप कर लिया। वहीं इस तरह की कारगुजारी संवैधानिक अधिकारों का सीधा उल्लंघन है।